हम लोग इस वीडियो में इतिहास के पहले चैप्टर जिसका नाम है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, तो आज हम लोग इसी चैप्टर से संबंधित सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ प्रश्न को इस वीडियो में देखेंगे। और हम आपको बता दें कि यह जो चैप्टर है यूरोप में राष्ट्रवाद का आगमन, इस चैप्टर से संबंधित जितने सारे भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि आपके बुक में दिए हुए हैं, सारे क्वेश्चन हम आपको पीछे के वीडियो में ऑलरेडी बता चुके हैं। तो यदि आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, या फिर आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के भी आप सारे वीडियो देख सकते हैं। और साथ ही हम आपको बता दें कि इस चैनल पर आपको सारे विषय की तैयारी बहुत ही बेहतर ढंग से कराई जा रही है। तो जो भी स्टूडेंट bihar_bord की तरफ से मैट्रिक का एग्जाम देने वाले हैं वो इस चैनल के साथ जुड़ जाएं और इस चैनल पर सभी सब्जेक्ट का वीडियो दिया गया है, आप इससे बेहतर तरीके से मैट्रिक की तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं और एक एक करके आपको सभी क्वेश्चन का आंसर बताते हैं। तो चलिए आप सभी लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? ऑप्शन ए है लुई अठारहवें ने, बी है नेपोलियन बोनापार्ट ने, सी है नेपोलियन थर्ड ने, कि डी है बिस्मार्क ने। तो पहला का सही आंसर बी नंबर हो जाएगा, नेपोलियन बोनापार्ट ने जर्मन राइन राज्य का निर्माण किया था। तो पहला का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यूरोप में राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति कब हुई? क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा, यूरोप में राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति कब हुई? ऑप्शन ए है सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति के साथ, कि ऑप्शन बी है अठारह सौ तीस की फ्रांसीसी क्रांति के साथ, कि सी नंबर है अठारह सौ अड़तालीस की फ्रांसीसी क्रांति के साथ, कि डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दूसरा का सही आंसर कौन सा होगा? तो यूरोप में राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई थी। तो दूसरा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्रह सौ नवासी ईस्वी की फ्रांसीसी क्रांति के साथ यूरोप में राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति हुई थी, ध्यान रखिएगा। अब चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए है प्रशा को, ऑप्शन बी है ऑस्ट्रिया को, ऑप्शन सी है तुर्की को और ऑप्शन डी है ब्रिटेन को। तो बताइए तीसरा का सही आंसर कौन सा होगा? तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। तो तीसरा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन हम आपको बताते हैं, मेटरनिख का पतन किस वर्ष हुआ? मेटरनिख का पतन किस वर्ष हुआ? मार्च अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में, कि अप्रैल अठारह सौ अड़तालीस में, कि मई अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में, कि जून अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में? हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाले वीडियो में मेटरनिख के बारे में बताए थे और उसमें हम आपको बताए थे कि मेटरनिख का पतन हुआ था मई 1848 ईस्वी में। तो चौथा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मेटरनिख का पतन मई 1848 ईस्वी में हुआ था। अब चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। फ्रांस में किस शासक वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा ली गई थी? फ्रांस में वह कौन सा शासक वंश था जिसकी पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा ली गई थी? ऑप्शन ए है ऑर्लिया वंश, बी है बुर्बो वंश, सी है हैब्सबर्ग और डी है जारशाही। तो पांचवा का सही आंसर बी नंबर हो जाएगा, बुर्बो वंश। फ्रांस में बुर्बो वंश की पुनर्स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा ली गई थी। तो पांचवा का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन सा देश था? इटली और जर्मनी दोनों के एकीकरण के विरुद्ध निम्नलिखित में कौन सा देश था? इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध ऑस्ट्रिया खड़ा था। तो छठा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे और सातवां नंबर क्वेश्चन देखने के पहले हम आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी दे दें। तो इंपॉर्टेंट जानकारी यह है कि अब आप सभी लोग दसवीं कक्षा के सभी सब्जेक्ट के सभी चैप्टर बाय चैप्टर का पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और वहां से जाकर के आप पढ़ाई कर सकते हैं। यदि आप पीडीएफ के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ होगा, वहां से जाकर के देख सकते हैं। जिस भी पीडीएफ से हम आपको बताते हैं यहाँ पर वीडियो के माध्यम से, वो सारे पीडीएफ वहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाएंगे, तो आप वहाँ से भी जाकर के देख सकते हैं। अब चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। मैजनी का संबंध किस संगठन से था? ऑप्शन ए है लाल सेना से, बी है चेका से, सी है लाल कुर्ती से या फिर डी है कार्बोनारी से। तो बताइए सातवां का सही आंसर कौन सा होगा? मैजनी का संबंध किस संगठन से था? तो सातवां का सही आंसर डी नंबर हो जाएगा, मैजनी का संबंध कार्बोनारी से था। तो सातवां का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तो आठवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जालवेरिन एक संस्था थी। ठीक है, जालवेरिन एक संस्था थी, तो किसकी संस्था थी? व्यापारियों का था कि क्रांतिकारियों की संस्था थी कि बुद्धिजीवियों की थी कि सामंतों की थी? तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जालवेरिन व्यापारियों की संस्था थी। आठवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जालवेरिन व्यापारियों की संस्था थी। अब चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। अठारह सौ उनतीस की एड्रियानोपुल की संधि किस देश के साथ हुई? हमेशा यह याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह संधि है, एड्रियानोपुल की संधि। तो अठारह सौ उनतीस की एड्रियानोपुल की संधि किस देश के साथ हुई? ऑप्शन ए है हंगरी, बी है तुर्की, सी है यूनान और डी है पोलैंड। तो बताइए अठारह सौ उनतीस की एड्रियानोपुल की संधि किस देश के साथ हुई थी? तो नौवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, तुर्की के साथ। अठारह की जो एंड्रियानोपुल की संधि थी वह तुर्की के साथ हुई थी। चलिए तो नौवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, काउंट काबूर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? काउंट काबूर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? ऑप्शन ए है गृह मंत्री के पद पर, बी है सेनापति, सी है फ्रांस का राजदूत और डी है प्रधानमंत्री। तो बताइए दसवां का सही आंसर कौन सा होगा? तो दस का सही आंसर डी नंबर होगा। काउंट काबूर को विक्टर एमेनुअल ने प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया था। तो दस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? एक नाविक था कि किसान था कि सैनिक था कि दार्शनिक था? तो हम आपको बताए थे कि गैरीबाल्डी पेशे से एक नाविक था। तो ग्यारह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए बारह नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इटली एवं जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन ए है दक्षिण अमेरिका, बी है यूरोप, सी है उत्तरी अमेरिका और डी है पश्चिमी एशिया। तो बताइए बारह का सही आंसर कौन सा होगा? तो बारह का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। इटली एवं यूरोप वर्तमान में यूरोप महादेश के अंतर्गत आते हैं। तो बारह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, रक्त एवं लौह की नीति का संपादन किसने किया था या फिर रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाले वीडियो में भी बताए थे कि रक्त एवं लौह का जो नीति है वह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। तो बताइए तेरह का सही आंसर कौन होगा? रक्त एवं लौह की नीति का प्रतिपादन किसने किया था? तो हम आपको बताए थे कि रक्त और लौह की नीति का प्रतिपादन बिस्मार्क ने किया था। तो तेरह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि रक्त एवं लौह की नीति का प्रतिपादन बिस्मार्क ने किया था। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा? ऑप्शन ए है तुर्की, बी है इंग्लैंड, सी है जर्मनी और डी है यूनान। तो चौदह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यूरोप वासियों के लिए यूनान जो देश है उसका साहित्य एवं ज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा। हम आपको बताए थे सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाले वीडियो में कि यूनान में विदेशों से लोग पढ़ने आते थे तो यूनान से पढ़ करके लोग अपने देश का तरक्की कर रहे थे, लेकिन खुद यूनान तरक्की नहीं कर रहा था। यह बात हम आपको विस्तार से वहां पर बताए थे। चलिए चौदह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई?
फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई? 1871 में कि 1870 में कि 1866 में कि 1864 में? तो 15 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, फ्रैंकफर्ट की संधि 1871 ईस्वी में हुई थी। 15 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सोलहवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वह कौन सा युद्ध था जिसके बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हो गया था? किस युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हो गया? ऑप्शन ए है परसा डेनमार्क का युद्ध, बी है सिडान का युद्ध, सी है सेडाओ का युद्ध और डी है क्रीमिया का युद्ध। तो बताइए 16 का सही आंसर कौन सा होगा? तो हम आपको बताए थे कि सिडान का युद्ध के बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हो गया था। तो 16 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि सिडान का युद्ध जो हुआ उसके बाद जर्मनी का एकीकरण पूरा हो गया। तो 16 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब 17 नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी? यंग यूरोप की स्थापना किसने की? काउंट काबूर ने, कि बिस्मार्क ने, कि मेजनी ने, कि गैरीबाल्डी ने? तो 17 का सही आंसर हो जाएगा सी नंबर, यंग यूरोप की स्थापना मेजनी ने की। तो 17 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 18 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यंग इटली की स्थापना किसने की? हम आपको ऊपर में बताए यंग यूरोप की स्थापना किसने की, अब यहाँ पर है कि यंग इटली की स्थापना किसने की। तो 18 का भी सही आंसर बी नंबर ही हो जाएगा कि यंग इटली की स्थापना मेजनी ने की। तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा, यंग यूरोप और यंग इटली दोनों की स्थापना जो है वह मेजनी ने ही किया था। तो 18 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सीडान का युद्ध कब हुआ था? सीडान का युद्ध कब हुआ था? अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में कि अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में कि 1870 ईस्वी में कि 1871 ईस्वी में? तो उन्नीसवां का सही आंसर हो जाएगा कि सीडान का युद्ध 1870 ईस्वी में हुआ था। तो उन्नीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। सन 1870 में फ्रांस और प्रसा के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? 1870 ईस्वी में जो फ्रांस और प्रसा के बीच जो युद्ध हुआ वह युद्ध कहाँ हुआ था? सेडॉन में हुआ था कि सेडोवा में हुआ था कि साइडाइन में हुआ था कि फ्रैंकफर्ट में हुआ था? तो बीसवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि 1870 ईस्वी में जो फ्रांस और प्रसा के बीच जो युद्ध हुआ वह सेडान में हुआ था। तो 20 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 21 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वियना सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वियना सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए है 1815 ईस्वी, बी है 1820 ईस्वी, सी है 1825 और डी है 1830 ईस्वी। तो बताइए 21 का सही आंसर कौन सा होगा?
वियना सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो इक्कीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, 1815 ईस्वी में वियना सम्मेलन हुआ था। ध्यान रखिएगा, वियना सम्मेलन 1815 ईस्वी में हुआ था। चलिए बाईसवें नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे हम लोग। वियना किस देश की राजधानी है? वियना किस देश की राजधानी है? फ्रांस की, कि इंग्लैंड की, कि ऑस्ट्रिया की, कि रूस की? तो बाईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है। बाईस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो क्वेश्चन कह रहा है कि क्रीमिया का युद्ध किस वर्ष हुआ? ठीक है, यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो बताइए क्रीमिया का युद्ध किस वर्ष हुआ? अठारह सौ चौवन ईस्वी में हुआ कि 1855 में, कि 1856 में, कि 1860 में? तो 23 का जो सही आंसर हो जाएगा वह ए नंबर हो जाएगा कि क्रीमिया का युद्ध अठारह सौ चौवन ईस्वी में हुआ था। तो 23 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म किस घटना से माना जाता है? राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म किस घटना से माना जाता है? ऑप्शन ए है पुनर्जागरण से, कि बी है धर्म सुधार आंदोलन से, कि सी है गौरवपूर्ण क्रांति से, कि डी है फ्रांस की क्रांति से। तो 24 का सही आंसर हो जाएगा कि राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म हुआ वह फ्रांस की क्रांति से हुआ। तो 24 का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 25वां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? सत्रह सौ नवासी में, कि सत्रह सौ इक्यानवे में, कि 1801 में, कि 1804 में? तो 25वां का सही आंसर हो जाएगा नेपोलियन संहिता 1804 ईस्वी में लागू की गई। 25 का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। वियना सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? ऑप्शन ए है नेपोलियन बोनापार्ट, बी है लुई अठारहवां, सी है चार्ल्स एल्बर्ट और डी है मेटरनिख। तो बताइए वियना सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? तो 26 का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, मेटरनिख था। वियना सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? तो मेटरनिख था। तो 26 का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य क्या था? मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य क्या था? हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाले वीडियो में सारा कुछ डिटेल में बता चुके हैं, तो यदि आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के सारे वीडियो को देखिए, आपको बहुत ही बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। चलिए बताइए मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य क्या था? गणतंत्र की स्थापना करना, कि प्रजातंत्र की स्थापना करना, कि पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना करना, कि नेपोलियन की पुनर्स्थापना करना। तो 27 का जो सही आंसर हो जाएगा वह सी नंबर हो जाएगा, पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना करना। मेटरनिख व्यवस्था का उद्देश्य था पुरातन व्यवस्था की पुनर्स्थापना करना। तो 27 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 28वां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। मेजनी का संबंध किस संगठन से था?
मेजनी का संबंध किस संगठन से था? ऑप्शन है लाल सेना से, कि कार्बोनरी से, कि फिलिक हेटारिया से, कि डाइट से। तो 28 का सही आंसर जो हो जाएगा कि मेजनी का संबंध कार्बोनरी से था। 28 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि मेजनी का संबंध कार्बोनरी से था। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में से कौन था? तो ऊपर के भी क्वेश्चन में हम आपको यह बताए कि इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्नलिखित में कौन था। तो 29 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑस्ट्रिया था। इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध ऑस्ट्रिया था। तो 29 का ग आंसर सही हो जाएगा। चलिए सबसे अंतिम क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 30, काउंट कावूर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया? काउंट कावूर को विक्टर एमेनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया? ऑप्शन ए है सेनापति, बी है फ्रांस में राजदूत, सी है प्रधानमंत्री और डी है गृह मंत्री। तो यह वाला भी क्वेश्चन हम आपको ऊपर में बताए कि काउंट कावूर को विक्टर एमेनुअल ने प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया। तो 30 का ग आंसर सही हो जाएगा, प्रधानमंत्री। तो चलिए इसी के साथ आपका जो यह चैप्टर है यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, उसके सारे सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव दोनों प्रकार के क्वेश्चन समाप्त हो गए। तो हम आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक जरूर करिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए और जो स्टूडेंट भी इस चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देंगे ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।